उच्च गती अभ्यास खंटू परतिलेखन संख्या साथ वा आठ गती सौ सब परति मिनट डिक्टेशन सुरूरने में समय से से पान सेकंड रेडी और स्टार्ट महोदे यहां यह उलिखनिये है कि सीत यूध की समाप्ती वा समाधान एसिया की कटनाओं तथा आफगानिस्तान से सोवियत सेना की वापसी से ही हुआ है अफगानिस्तान में लंबे अर्से तक चला यूध सोवियत संग के अस्तित्व के लिए कश्टदाई और मुश्किल हो गया इस भ्यावा यूध से सोवियत सेनाओं की वापसी से अनेक घटनाओं ने जन्म लिया जिनकी परिनती सीत यूध की समाप्ती से हुई तथा जिसमें जर्मनी का एकी करन तथा सोवियत संग का विगटन सामिल है संछेप में सीत यूध का और इस तनाव का एसिया की एकता पर दुरगामी परभाव पड़ा एसिया के सभी देश यह चाटे थे की छेतर में सांती बनी रहे चीन और सोवियत संग का सीमा विवाद चीन और वियतनाम का जगड़ा और भारतव चीन का सीमा विवाद उस समय की परिस्थितियों को अस्पस्ट करता है इस तरह से पाकिस्तान पूरी तरह से थाईलेंड और फिलिपीन्स के साथ अमेरिका के खेमे में चला गया था जापान अपने आर्थिक और व्यापारिक संबंधों के कारण पस्टिम के देशों में शामिप अस्थापित कर रहा था इससे एसिया की एकता को एक नया धक्का लगा है क्योंकि एसिया के देश अलग-अलग खेमों में बट गए थे 1960 के दसक में एक नया मोड आया जब सीत यूद के समय में आसियान के नाम से एक नये गूट का प्रादुरभाव हुआ इससे दचनी पूरवी एसिया के देशों में नए आर्थिक और सुरच्छा संबंधी परियास किये गए इन देशों में सांस्कृतिक एक रूपता की वज़ा से भी एक नये गूट ने जन्म लिया लेकिन यह कहना कठीन होगा कि इन दच्छिन पूरवी एसियाई देशों से समूचे एसिया की पहचान या एकता बनाने में सहायता मिली है या उससे धक्का लगा है क्योंकि इन देशों ने अपनी नीती बहुत अस्पष्ट नहीं की और केवल अपने ही गूट के अंदर भूमी पुत्र नीती को जन्म दिया भारत भी अब आसियान का सहयोगी सदस्य बनने जा रहा है भारत की पहल से दच्छिन एसियाई सहयोग संगठन सार्क की अस्थापना 1985 में की गई जिसके फल्स रूप पडोसी देशों के आपसी सहयोग के लिए एक नया वातावरन तयार हुआ यह प्रियास सनह सनह उपयोगी रूप लेता जा रहा है जो एसिया की पहचान बनानी की और महत्वपूर्ण कदम है व्यापार निवेश तकनिकी ग्यान संचार माध्यों में बढ़ोत्री ने विश्वेगाउं के विचार को भी पैदा किया बढ़ते हुए ब्यापार निवेश संचार एवं विज्ञान की आधुनिक तकनिकों ने पूरी दुनिया में एक दूसरे पर निर्वर रहने के नए विचारों को जन्म दिया अंग्रेजी भासा, हॉलिवूड, कम्प्यूटर्स और उपभोगता संस्कृती ने पूरे विश्व को परभावित किया जिससे देशों में फासले कम हुए संस्कृती और सभ्यता भी परभावित हुई हो सकता है कि इसके अच्छे परिणाम ना हो ऐसी भी आसंका की जाती है उधारनता जापान दूसरे महायुध तक अपनी संस्कृती और सभ्यता वा संयुक्त परिवार जैसी आधारभूत समाजिक मानियताओं को केबल अपना ही हुए नहीं था बलकि उससे चिप्टा हुआ था लेकिन जापान जैसे सभ्यता वाले देश भी इरोप के परभाव से बच नहीं सके महोदे दूसरे सब्दों में आर्थिक व्यापारिक निवेश और तकनिकी कारणों से दुईतिय महायुध के बाद और सीत युद के दोरान एसिया के देशों में पुना धुंदलापन पैदा हुआ लेकिन यह बात सही नहीं है कि एसिया की संस्कृती और सभ्यता को पस्चिम के परभाव और आधुनिक्तम तरीकों ने नश्ट कर दिया हाँ एक धक का जरूर दिया पर समय समय पर एसिया का यह रूप एसिया की यह सभ्यता और संस्कृती बलसाली तरीके से उदैमान होती दिखाई देती है पंडित जवाहालाल नेहरू ने उन्हेसवपेंतालिस में अपनी पूष्टक डिस्कवरी ओफ इंडिया में एसिया की पहचान पर लिखा है कि हजार वर्सों से जब इरोप अपने अंधकार के यूग में था एसिया ने अपने मनुस्यों की प्रगतिसील आ जताया की एसिया की संस्कृती और स्व्यता इरोप की संस्कृती और स्व्यता से अधिक प्राचीन है आज के दिनों में भी चीन के नेता अपने यहां आध्यात्मिक करांती की बात करते दिखाई देते हैं और अपने आर्थिक विकास को भी परतिविम्वित करते हैं मलेशिया के परधान मंत्री भी बड़े गर्व के साथ मलेशिया के रास्ते की बात करते हैं और आधुनिक्ता और पारमपरी संस्क्रीती के मिश्रन से मलेशिया का विकास करना चाहते हैं भारत के परधान मंत्री भी मध्यमारगी की बात करते हैं जिसको वे भारत का पारमपर विचार कहा करते हैं व्यतनाम के यस सवी नेता भी सामनेवादी विचारधारा को पारमबटारिक सहसनूता के अनुसार धालना चाहते थे एश्या के इन सब नेताओं की समय समय पर की गई घोस्नाओं का वर्तमान संदर्वो में पूरा अर्थ लिया जाना चाहिए जो एसिया की प्रहचान को नए सीरे से बनाने में सहायक सिध हो रहा है यह यहां यह भी बताना उचित होगा की हाल के वर्सों में एसियाई देश विसेश रूप से पूर्वी एवं दस्चनी पूर्वी एसिया के देश एसिया के सुद्र देशों के रूप में उभरे हैं और इन देशों के आर्थिक विकास की दर विस्व के किसी भी अन देश के आर्थिक विकास की दर से अधीक है तथा जिनके आने वाली सताबदी में विश्व आर्थिक बेवस्था के निर्माताओं के रूप में भरने की आसा है आर्थिक सफलता की इन कहानियों का सरे मुख रूप से अनुसासित कार्ज किफायत एवं बचत की उची दरो जैसी एसियाई विश्षताओं को जाता है तथा इनसे देशों की जनता की जीवन अस्थर में सुदार आया है और एसिया की पुनह खोज जैसा वातावरन बन रहा है एसिया के देशों में अब आपसी भाई चारे की बात भाबना उभर रही है और इससे ये देश परस पर निर्भर हो रहे हैं तथा सीत यूद के परभाव से मुक्त होते जा रहे हैं हमारी सरकार ने अपने एसियाई पुरोसियों के साथ बेहतर संबंध बनाने में पहल करके इस बदलते रुख के परती सकारात्मक रवया अपनाया है इन सब परसनों का जवाब आज उपलब्ध नहीं है लेकिन सनह सनह इन परसनों में ही इसके उत्तर मिलेंगे एसिया अपने इन परसनों के उत्तर में एक नए एसिया को जर्म देगा और अपनी एक नई पहचान बनाएगा जोप और अमेरिका के आधुनिक और द्योगिक विकास में फर्क नजर आता है स्टॉप